Dosto aajke video me hum aapko batane wale hain कि modular board में स्विच सॉकेट को कैसे कनेक्ट किया जाता है और उसके connection कैसे किए जाते हैं और उसको वॉल पर कैसे माउंट किया जाता है। तो ये सब हम आपको प्रैक्टिकली करके बताने वाले हैं। तो वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक शेयर ज़रूर करें और जो भी दोस्त चैनल पर नए हो वो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो इस चैनल पर लाते रहते हैं जो आपको बहुत काम आ सकती हैं। और सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल फ्री होता है, आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमें इस बोर्ड को इंस्टॉल करना है। ये एक हमारा 12 modular board है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम इसकी जो बॉडी होती है उसको दीवार पर हमें माउंट करना होता है। तो देखिए यहाँ पर हमने क्या किया है, यहाँ पर चार होल की मार्किंग करके यहाँ पर ड्रिल कर लिया है और वहाँ पर गुल्ली को लगा दिया है। और उसके बाद यहाँ पर जो फ्रेम होता है उसका, उसको हमें इस प्रकार से माउंट कर देना है। तो हमने इस प्रकार से इसको माउंट कर दिया है। फिर इसके बाद हमारे जितने भी वायर होते हैं, जितने भी हमें जगह पर इसको ऑन ऑफ कराना है, स्विच लगना है या सॉकेट लगना है, उस हिसाब से हमें इस बोर्ड को बनाना है। तो देखिए ये एंकर का रोमा वेरिएंट है, तो इसको हमें यहाँ पर लगाना है। तो स्विच सॉकेट भी हमारे रोमा ही के हैंगे, तो सभी रोमा के स्विच भी हैं, सॉकेट भी हैं, सभी हमारा रोमा कंपनी जो एंकर की कंपनी का रोमा वेरिएंट है उसी के लगेंगे सारे। तो हमने सभी को रोमा के लिए है, स्विच भी रोमा के लिए है, सॉकेट भी रोमा के लिए है। तो देखिए इसको लगाना बहुत ही ईजी होता है। तो देखिए इस प्रकार से पहले जो उसमें क्लिप होता है, आपको पहले एक को फंसा लेना है, फिर आप प्रेस करेंगे तो वो आसानी से यहाँ पर बैठ जाता है। देखिए इस प्रकार से आपने फंसाया और इसको यहाँ पर प्रेस कर देंगे तो ये आसानी से आ जाता है। और इसकी जो स्विच होता है उस पर जो नीचे की साइड रोमा मार्किंग होती है, तो आपको ध्यान रखना है कि आप सीधा रखें, जो रोमा जो मार्किंग होती है उस पर वो नीचे की साइड रहे, स्विच पे भी रहता है, सॉकेट पे भी रहता है, तो आपको उस हिसाब से आपको बिल्कुल सीधा लगाना है। तो यहाँ पर क्या-क्या हमारा लग सकता है, तो यहाँ पर देखिए एक स्विच हमने एक्स्ट्रा लगाया, तो वहाँ पर रेगुलेटर लगाना था, तो हमने यहाँ पर अभी रेगुलेटर लगा दिया है। और ये देख रहे हैं दो हमारे पास डमी लगी हुई है जो एम्पटी होती है, क्योंकि हमारी सॉकेट भी नहीं लग सकती इसके बाद, और स्विच जितने लगने थे हमने वो लगा दिए हैं। अब इसके हमें करना है connection. तो connection करना बहुत ही ईजी होता है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, जितने भी यहाँ पर स्विच लगे हुए हैं उसमें हमें एक फेस को देना होता है। तो आपको सभी स्विच को एक वायर की सहायता से, देखिए ये वायर था, इसका हमने इंसुलेशन निकाल लिया है, और इस वायर से आपको सभी स्विच हैं उसके एक टर्मिनल को शॉर्ट कर देना है, तो जिससे आपकी जो स्विच है वो सभी में सप्लाई आ जाएगी। तो आपको इस प्रकार से देखना है, एक एक टर्मिनल पर इसका वायर है उसको कनेक्ट कर देना है और उसको अच्छे से टाइट कर देना है। और यहाँ पर देखिए दो स्विच नीचे हैं, तो हम नीचे भी इसको अच्छे से कनेक्ट कर लेंगे, और तो दोनों सॉकेट ये जो स्विच हैं वो भी हमारे यहाँ पर इससे लूप हो गए हैं, इससे कनेक्ट हो गए हैं।
और इसको आपको अच्छे से टाइट कर लेना है। और इसके बाद देखिए ये हमारा फ़ैन रेगुलेटर है, तो उसके बगल में जो स्विच लगा हुआ है हम उसी से इसको ऑन ऑफ कराना चाहते हैं। तो आपको क्या करना है, ये जो रेगुलेटर का एक वायर होता है और जो हमारा स्विच का एक टर्मिनल बचा हुआ है ऊपर वाला, तो हम उससे इसको कनेक्ट कर देंगे। तो जैसे ही हम स्विच को ऑन करेंगे तो जो रेगुलेटर है उसमें सप्लाई आ जाएगी। तो देखिए इस प्रकार से आपको कनेक्ट करना है और इसको अच्छे से टाइट कर देना है। और इसमें लूज़ connection आप कोई भी ना रखें। लूज़ connection से हमारा जो स्विच होता है वो जल सकता है अगर इसमें लोड पड़ेगा और हमारा लूज़ connection रहेगा तो इसमें हीटिंग होती है, स्पार्किंग होती है, तो उससे ये जल सकता है। इसके बाद यहाँ पर जो सॉकेट लगा हुआ है हमें उसके connection को करना है। तो याद रखें जो सॉकेट के जब भी connection करते हैं तो पहले तो उस पर मार्किंग होती है कि आपको लाइन कहाँ पर देना है और न्यूट्रल कहाँ पर देना है। कोशिश करें जहाँ पर लाइन देना है वहीं पर आप स्विच से सप्लाई को दें। उससे क्या होता है, जो हमारी सप्लाई होती है, जो सॉकेट को अगर आप बोर्ड को सीधा करके देखेंगे तो राइट साइड में आपका फेस आना चाहिए। तो ये बेनिफिट होता है जब भी हम इन्वर्टर लगाते हैं तो इन्वर्टर में क्या होता है, हमेशा राइट साइड में फेस आना चाहिए। अगर राइट साइड में फेस नहीं आएगा तो जो इन्वर्टर होता है वो प्रॉब्लम करता है, सप्लाई को जब लाइट जाती है तो सप्लाई नहीं दे पाता है। तो इसीलिए आपको कोशिश करनी है कि जब भी आप सॉकेट के connection करें तो जब सीधा सॉकेट हो तो उसमें राइट साइड में भी फेस आना चाहिए। तो इस प्रकार से देखिए हमने connection को कर लिया है। अब हमें यहाँ पर ये जो इतने वायर हैं इनके connection को यहाँ पर करना है। तो देखिए यहाँ पर आपको सभी वायर को पहले पता होना चाहिए कि कौन सा वायर हमारा किस जगह का है, उस हिसाब से आपको connection करना होता है। जब आप इस वायर के निकालें तो आपको पता होता है कौन सा वायर किस जगह से आ रहा है और किसको हमें कहाँ पर कनेक्ट करना है। और ये वाला जो वायर है देखिए इस पर हमने कनेक्ट किया है, ये हमारा इन्वर्टर का वायर है और ये सभी लोड हमारा इन्वर्टर से चलने वाला है। और इसके बाद जो हमने सॉकेट लगाई थी, लेकिन सॉकेट पहले हमने इन्वर्टर से कनेक्ट किया था, लेकिन बाद में पता चला है कि हमें इसको इन्वर्टर से ना करके इसको लाइन से देना है, सप्लाई से देना है। तो यहाँ से हमने जो ये नीला वाला वायर है इसकी जो इनपुट सप्लाई है, मेन सप्लाई है, उसको कनेक्ट कर दिया है यहाँ पर, और जो इन्वर्टर की सप्लाई थी उसको वहाँ से ब्रेक कर दिया है। जो नीचे हमने दोनों स्विच को शॉर्ट किया था उसमें हमने एक स्विच को शॉर्ट कर लिया है, एक को हमने जो मेन सप्लाई है उससे कनेक्ट कर दिया है। तो इस प्रकार से देखिए आपको इसके connection कर लेना है कि कौन से स्विच से हमें किस जगह का लोड चलाना है। अगर आपको नहीं पता कौन सा वायर कहाँ है तो आप सप्लाई को ऑन करके जो हमारी मेन सप्लाई होती है उसको पहले कनेक्ट कर लें और उसके बाद उस वायर को टच करके देखें तो पता चल जाएगा कौन से स्विच से हमें कहाँ पर लोड को चलाना है। आप उसको उस स्विच से कनेक्ट कर सकते हैं। और कनेक्ट करने के बाद देखिए इस प्रकार से आपको बॉक्स को कवर कर लेना है, जो वायर है उनको अंदर रख लेना है और उसके बाद आपको सभी स्क्रू को, जो चार स्क्रू लगे होते हैं, चारों स्क्रू को आपको इस प्रकार से पहले लगा लेना है, सबको उसके अंदर फिक्स कर लेना है। उसके बाद ही आपको उसमें टाइट करना है।
अगर आप पहले टाइट कर देंगे तो शायद दूसरा होल आप मैच करेंगे, जो स्क्रू मैच नहीं होगा। तो आप पहले सभी जो हमारे स्क्रू होते हैं उसको सभी को लगा लें और उसके बाद आप एक एक करके उसको टाइट कर दें। तो टाइट बिल्कुल अच्छे से कर दें जिससे फिक्स हो जाए। तो देखिए यहाँ पर जो बोर्ड है हमारा वो फिक्स हो गया है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपको कोई भी बोर्ड है वो कनेक्ट करना होता है, चाहे वो मॉड्यूलर हो चाहे नॉर्मल बोर्ड हो, इस प्रकार से आप इसको लगा सकते हैं। ये बहुत ही सिंपल होता है, बहुत ही आसान होता है। connection कोई भी बोर्ड हो सबके सेम होते हैं, चाहे हमारा नॉर्मल बोर्ड हो या modular board हो, connection सबके सेम होते हैं। तो आपको इसी प्रकार से connection करना होता है और इसको इस प्रकार से इंस्टॉल कर सकते हैं।